कई दीशों में करोना फिर से कहर बरपा रहा है खासकर चीन में हाला कि करोना चीन की ही देन है जिसका असर पूरी दुनिया में देखा जा रहा है डबलो एचो ने सभी को अलट भी किया है इसी को लेकर केंद्र सरकार ने सभी राज्य को अलट कर दिया है इस पर हर्याना के ग्रे एव स्वास्ते मंत्री और निर्विज ने कहा है कि वो पूरी तरह से तैयार है और पूरी मात्रा में उनके पास ओक्सिजन है और हर्याना पूरी तरह से तैयार है अभी हार ही में गुड़गाओं के के एमपी रोड पर उनकी मर्सडीज गाड़ी का शोकर खराब होने से वो बाल बाल बचे थे इसको लेकर अब विज ने राजसरकार से दूसरी गाड़ी की मांग की है देगें यह मेरी गाड़ी का बला से गुड़गाओं जाते हुए इसका शौकर खराब गया था ड्रैवर स्टाइडवरी जो गाड़ी की बुड़ी है वो पूरी तरह से सड़क में दस गही थी तो उसको देखते हुए मुक्या मंतरी मोहताय ने इसको खाभी गंभी होता से लेते हुए इसके लिए एक SAT भी गठित की है को जांच कर रही है लेकिन जांच का नतीजा कुछ भी निकने है चलती गाड़ी में तो शौकर का टूट जाना यह बहुत गंभीर बात है तो मैंने वो गाड़ी वापिस बेशती है सरकार को और मैंने चीफ सेक्टरी को साब को लिखा है कि मुझे दूसरी गाड़ी उपलबत करें जाए अब देखिए जितना भाईचारे को खराब कांगर्स पार्टी ने किया है किसी ओड़ा ने कि हारते जनता पारटी तो सब को साथ लेके चलती है पहले दिन से प्रदान मुंसरी कह रहे हैं कि सब का साथ सब का पिश्वास को नारे को लेकर चल रहे हैं अब राहूल गांदी का तो चश्मा खराब रता मेरे को कहां से नदर आता कि भरते जनता पार्टी कोई भीद बहु करती है वही अनिल विज ने राहूल गांदी के बीजेपी नफरत पहलाने वाले बयान पर भी पलटवार किया विज ने कहा है कि बीजेपी हमेशा से लोगों को साथ लेकर चलती रही है लेकिन पता नहीं क्यों राहूल गांदी के अंदर बीजेपी को लेकर इतनी नफरत भरी हु डेटा आपको मिले सबसे आगे सबसे पहले खबर की धड़कन समझते हैं हम पालात की संजीत की जानते हैं हम एहसास है देश और दुनिया देख रही है हमें जिम्मेदारी जितनी शासन की उतनी आम हिंदुस्तानी की क्योंकि हम हैं अरताज सबसे आगे